स्टूरेंट्स टू आयटेंट सरकारी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताके आप कोई वीडियो में इस न कर सकें तो देखें आज की जो उमारी क्लास है उसमें उम्नुख पढ़ने वाले हैं प्रश्न पत्र निर्माड तो देखें प्रश्न प्रश्न पत्र का हमें निर्माड करना होता है प्रश्न पत्र के ही द्वारा हम क्या करते हैं कि हम छात्रों का मापन एवं मुल्यांकन दोनों करते हैं क्योंकि देखें प्रश्न पत्र निर्माड एक ऐसी विधी है जिससे कि आप छात्र का मापन और मुल्यांकन दोनों मान लेजे कि आप एक टेस्ट अगर देने गए ठीक है आप मेंसे कई लोग आप टेस्ट देने गए तो आपको कुछ एराउंड आपको 25 कोस्चन्स के एराउंड मिलेते हैं ठीक है और ऐसा है कि 25 मेंसे जिसने भी 10 कोस्चन्स अटेंट किये अटेंट किये और सही भी किये वो स्टूडेंट पास हो जाएगा तो कई सारे स्टूडेंट होंगे जो आपके 10 ही सही कर पाएंगे कुछ स्टूडेंट जो मतलब जो कमजोर होंगे वो हो सकता है कि फेल हो जाएं वो 10 से कम ही अटेंट कर पाएं और लेकिन कुछ ऐसे भी हों पंद्रा कर देंगे 16 कर देंगे 18 कर देंगे even आपका आपका जो रहेगा कि आपका ये देखे 15 questions जो हैं ये class में average सभी लोग कर देंगे 15 questions correct जो class में जो average students होते हैं वो सभी लोग लगबक कर देंगे लेकिन आपकि वन एक या दो खोस्टन आपके ऐसे होंगे जो क्लास में शायद कोई न कर पाए उनको क्या करा जाता है की प्रष्णपत्र निरमाद जो संस्था करती है ऐसा स्कूली स्थर पे तो नहीं होता है, लेकिन आपका जो competition के स्थर पे होता है, कि आपके एक या दो question संस्था द्वारा ऐसे बनाए जाते हैं, कि वो कोई भी छात्र ना कर पाए, ऐसा सोचा जाता है, कि कोई भी छात्र ना कर पाए, लेकिन होता ये है, कि students क्या करते हैं, क कई सारे स्टूडेंट्स होते हैं, जो बिना पढ़े question को क्या करते हैं, कोई ना कोई particular ABCD में से कोई ना कोई option क्या करतें हैं, fill कर देते हैं, तो उसमें क्या होता है कि ज्यादातर लोगों का सही भी हो जाता है, कुछ लोगों का गलत भी हो जाता है, लेकिन question जो set किया जाता है, set करने का purpose यही होता है, कि इसको ज़ादा से ज़ादा students जो है, वो ना कर पाएं, इस question को उसको क्या करें? या तो गलत करें, या छोड़ दे, इस purpose से बनाया जाता है, तो वो जो आपके एक या दो questions होते हैं, वही student का मुल्यांकन करते हैं, पूर्टिकस की पूर्ति के लिए व्यक्ति , रसनस्था द्वारा पुरतिक स्तर पर एक योजना बनाया जाती है बतलब कोई भी लक्ष है अगर हमें पूरा करना होता है कोई भी टॉर्च है अगर कॉम्क्लीट करना होता है, तो पहले टार्गेट से से मितabord है एक्विप्मेंट होती, वह में प्लानी करनी होती।। जैसे भारत सरकार द्वारा द्वारा बनाई गई पंच वर्षी यूजना। तो देखियें जो पंच वर्षी यूजना जो होती है। होती है ये पंच वर्षी योजना में क्या करते हैं कि हर पांच साल में क्या किया जाता है लोग कल्यान लोग कल्यान के के perspective से कुछ नया development करने की नीती तयार की जाती कुछ नया कुछ नया जो होता है वो विकास करने की कोशिश की जाती है, ठीक, कुछ नया विकास लाने की कोशिश की जाती है, और उसमें कुछ सफलता भी मिलती है, और कुछ उसमें असफलताइं भी मिलती है, दोनों तरीके की बाते होती है, अगर कोई योजना बनाई जा रही है, तो उसमें successful होना, unsuccessful होना, दोन से आपको कुछ भी मिल सकता है योजना बनाते हैं तो इसमें सक्सेस और फिलियर दोनु में से आपका कुछ भी मिल सकता है ठीक है जिसके अंतरगत विविन पक्षों के मापन हेतू प्रश्णो को समुचित स्थान प्राप्त करने हेतू योजना तयार की की जाती है तो इसमें क्या करते है कि हमें विविन प्रकार के प्रश्णों को में क्या करना होता है इकठा करना होता है और फिर हमें योजना पैयार करते हैं इसी प्रकार प्रश्णों का चैन किया जाता है प्रश्ण पत्र निर्मार को चार सोपानों में बाटा गया है तो दे योजना बनाते ठीक है तो योजना आपका क्या होता है योजना आपका उससे रिलेटेड आपका रूप रेखा जो भी हमें जो भी हमें equipment और जिनकी भी आवश्यक्ता होती है वो हम ले लेते हैं ठीक है फिर हम क्या करते हैं प्रश्णों की रखना करना अब प्रश्ण पत्र निर्माल करना है तो प्रश्ण तो चूस्त करने होंगे तो यह आपका क्या हो जाएगा question selection question making कि इसमें हम क्या करेंगे जो question है question है हम उनके लिए बनाएंगे या तुम किताब या दोनों काम कर सकते हैं question हम बना भी सकते हैं यह हो सकता है कि हम अगर नहीं बना पा रहे हैं, बनाने में सवाफलता नहीं मिल रही है, तो फिर हम क्या करेंगे दूसरी किताबों में हम उन questions को ढूणेंगे ठीक है और फिर उसके बाद क्या करेंगे कि उसलेक्षन होगा इसमेह में प्रॉबल्लम कोश्चन को अम क्या करेंगे सेलेक्ष fahrenगे और उसके बाद परिच्छँ वोगा परिच्छां के आधार पर क्या होगा मुल्यांकन होगा चीक है तो इसी में हम लोग आगे बढ़ते हैं देखे बच्चो अब हम लोग blueprint के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं तो देखे blueprint क्या होता है किसी भी प्रश्न पत्र का प्रारूप जब तयार किया जाता है किसी भी प्रश्न पत्र का प्रारूप जिस प्रकार से हम तयार करते हैं हम उसको क्या बोलते हैं ब्लूप्रिंट कहते हैं तो ब्लूप्रिंट के द्वारा प्रश्न पत्र का प्रारूप तयार किया जाता है आप देखिए इस प्रश्न पत्र के प्रारूप में क्या हो सकता है जैसे जब मकान वगेरा बनाए जाते हैं मकान बनाए जाते हैं बिल्ड उनके जो blue prints होते हैं, तो उनमें यही सब चीज़े बताय जाती हैं, कि कहां हमें आंगन करना है, कहां पर हमको आंगन बनाना है, कहां पर हमको cafeteria रखना है, किस जगrånे हमको hall बनाना है, किस जगा पर हमको assembly के लिए हमको office बनाना है, तो ये सब जो चीजे सोची जाती है ये सब जो भी एक डिजाइन तयार किया जाता है वो ब्लूप्रिंट के माध्यम से किया जाता है आप देखिए प्रशनपत्र के बारे में अगर बात करेंगे प्रशनपत्र निर्माण में अगर हम ब्लूप्रिंट तयार करते हैं तो वहा पर ब्लूप्रिंट का क्या रोल होता है तो देखिए जैसे मान लीजे हमारे हम जिस भी विशय का प्रश्नपत्र टैयार करने जा रहे हैं मैं मान लेता हूं कि उसमें क्या है एक दो तीन चार पाँच छह साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा ठीक है मान लीजे तेरा चेप्टर है जो पेपर हमको तयार करना है तो उसमें तेरा चेप्टर है तो देखिए तेरा चेप्टर में हमको किस चेप्टर को हमें सबसे ज़्यादा अधिक वेटेग देना है किस चेप्टर किस चेप्टर से हमें कितनी कोश्चन रखने किस चेप्टर से हमको कम question रखने है किस chapter से हमको ज़्यादा question रखने है प्रते question कितने अंका होना चाहिए बहु विकल्पिये प्रशनों की संख्या कितनी होनी चाहिए अतिलगुत्री प्रशनों की संख्या कितनी होनी चाहिए लगुत्री प्रशनों की संख्या कितनी होनी चाहिए और दीरहुत्री प्रश्णों की संख्या कितनी होनी चाहिए ये सब हम blueprint के माद्य हम से त्यार करते हैं तो देखें मैं example के लिए ले रहा हूँ मैंने ये एक से लेकर के 13 तक लिए हैं क्योंकि देखें जो तच्छा 12 में Class 12 में जो Maths की जो NCRT है Maths की जो NCRT है 13 चप्टरों में जो हमारा सबसे important चप्टर होता है वो है 7 चप्टर 13 चप्टरों में सबसे ज़्यादा important होता है 7 चप्टर मैं UP board के perspective से बात कर रहा हूँ ये आपका 7 चप्टर होता है 7 चप्टर आपका होता है integration जब प्रेश्ण पर निर्मार किया जाता है यूपी बोर्ड में क्लाश 12 का जब पेपर बनाया जाता है तो तो इंटीग्रेशन चेप्टर अलग होता है एक परफ होता है पेपर में और ये बाकी 12 चेप्टर अलग होते हैं ये आपका इंटीग्रेशन चेप्टर से क्लाश 12 मैथमेटिक्स में 100 मेंसे 30 नंबर का पेपर आता है इंटीग्रेशन से और इंटीग्रेशन वाकिय में समाकलन जो होता है वो वाकिय में बहुत इंपोर्टेंट रोल प्ले करता है आगे के भविष्चे के लिए क्योंकि है BSC में भी होता है even अगर लोग अगर लोग डिप्लोमा करने जाते हैं अगर किसी अगर किसी राज की राज की विद्याले वगेरा से अगर डिप्लोमा अगर करते हैं तो वहां पर भी समातलन का प्रियोग बहुत ज्यादा होता है जो definite integral होता है उसका बहुत तो आपका निश्चित समातलन होता है निश्चित समातलन में आपका आपके पास कोई भी आपके पास irregular body है तो आप निश्चित समातलन के द्वारा उसका आप area find out कर सकते हैं आप एक lower limit ले करके upper limit ले करके आप उसका उसका छितरफल find कर सकते हैं किसी भी body का आप area find कर सकते ह इसलिए जो है जो सातवाँ चेप्टर होता है इंटीग्रेशन इससे आपका 30 नंबर का पेपर होता है और इसके जो कोश्चन होते हैं इसके जो कोश्चन होते हैं बहुत ज्यादा अब्जेक्टिव में भी दिखाई देते हैं बहुत ज्यादा आपके अतिलगुत्री में दि पे हाई स्कूल के स्टैंडर्ड पे जो आपके पेपर होते हैं तो आपका जो पेपर होता है 100 मार्क्स का जो पेपर होता है वो 24 को एड करके 130 मार्क्स का होता है आपको 130 मार्क्स में से आपको लगबग 100 मार्क्स का पेपर अटेम्ट करना होता है और उन 100 मार्क्स में से आपक कि आपका मापन किया जाता है तो मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूं कि देखे जब अम प्रश्नपत्र निर्मार करते है तो उसके ब्लूप्रिंट का जो रोल रहता है इसमें वो सिर्फ यही रहता है कि हमें एक खागस तैयार कर लेना होता है और उसमें हमको क्या करना होता है उसमें हमें दीरगुत्री प्रश्णों की संख्या लगुत्री प्रश्णों की संख्या अति लगुत्री इंपॉर्टेंट रूल स्टूडेंट के जीवन में नहीं प्ले कर रहा है तो इससे हमें कुछ नहीं रखना ये भी हम ग्लूप्रिंट के माध्यम से सह करते हैं तो आईए बच्चों ढ़ों इसको पढ़ल लेते हैं ग्लूप्रिंट में अंकों का विभाजन ठीक हैं अंकों का विभाजन करते हैं जब हम अंकों का विभाजन अम इस तरीके से करते हैं कि किस प्रश्न को हमें दो नम्मर का रखना है किस प्रश्न को तीन नम्मर का रखना है किस प्रश्न को पांच नम्मर का रखना है तो इस तरीके से हम अंकों का विभाजन करते हैं अंकों का विवाजन प्रश्णों की रचना, प्रश्ण हम बनाते हैं, प्रश्ण खुद से भी बनाते हैं, किताब से भी देख करके बनाते हैं, तो प्रश्णों की रचना में आ गया, प्रश्ण पत्र निर्माण के आधार सिला प्रश्ण पत्र का प्रश्ण पत्र का जो प्रावूप होता है तुरा वो आपका एक आधार सिला की तरह होता है प्रश्णों के प्रकार पाठे सामगरी आधी का विवरन प्रस्तु किया जाता है blueprint प्रश्न पत्र के निर्मान में guide के रूप में कार्य करता है तो देखिए पहले क्या करते हैं कि जब हम blueprint तयार कर लेते हैं जब हम blueprint तयार कर लेते हैं तो उसके बाद हमें क्या होता है कि हमें कई किताबों का समुच्चे है, हमें टटोलना नहीं पड़ता है, फिर हम क्या जरते है, प्रेश्ण पत्र निर्माड के लिए, हम अपना blueprint उठाते हैं, जो भी हमने, जो भी हमने उसमें database हमने collect करके रखा होता है, बस उसी को देख करके हम प्रेश्ण पत्र का निर्मार कर देते हैं सीधी साब बात जैसे उसमें क्या होता है गाइड में क्या होता है छात्र को कल एग्जाम देना है तो वो आज गाइड पढ़ेगा पूरे दिन गाइड पढ़ेगा पूरी रात गाइड पढ़ेगा और उसके बाद अगर रात के भी बाद अगर थोड़ प्रश्नपत्र के निर्माळ के लिए हमको देखना रहता है। और निर्देशक रण containers umm रणनीतियों को डिजाइन करने में सहायता करता है, ठीक है, तो जो निर्देशक के रूप में रणनीतियां मनाने में भी ये सहायता करता है, ठीक है, तो इतना पूर्शन आप लोग नोट कर लिए। प्रस्पेक्टिव से ध्यान रखते हैं कि हमको ये करना है, ये नहीं करना है, और कुछ प्रश्न पत्र निर्माण के समय एथिक्स होते हैं, जिनको हमें ध्यान में रखना होता है, एथिक्स के अंतरगात आप ये कह सकते हैं कि देखें भाई प्रश्न पत्र अगर हम निर्मा और डिस्क्रिप्टिव दूनों होता है मेरे कहने का मतलब यह है कि उसमें multiple choice question और विस्तरित उत्रिये प्रश्न दूनों type के अगर question होते हैं तो उनका ethics यही कहता है कि भाई सबसे पहले हमें objective रखना है उसके बाद हमको very short रखना है उसके बाद हमको long answer type question रखना है ठीक है तो जो परिच्छा ली जा रही है उससे बालक की बालक की किस योग्यता का मापन करा जा रहा है इसका इस पश्ट होना चाहिए बिल्कुल सही बात है क्योंकि जब भी हम परिच्छा हम लेते हैं तो उसमें हमें छात्र की योग्यता छात्र की योग्यता का हमको ध्यान रखना पड़ता है कि वो किस लायक है उसके उस लायक ही हमको पेपर बनाना होता है जैसे कि जैसे कि कच्छा पांच के क्लास के बच्चे की अगर वार्षिक पर इच्छा है तो हम उसे कच्छा पांच की ही किताब से हम उसे कोश्चन उठा करके देंगे तो यह आपका एथिक्स होता अब ऐसे ही आपका सरकारी नोकरी के भी एक्जाम में होता है अगर आपका SSC लेवल का एक्जाम है तो भाई उसका स्टेंडर्ड यही होता है कि हम क्लाश 10 में जितना भी डिफिकल्टी लेवल होता है हम हर टाइप का डिफिकल्टी लेवल हम आपसे पूछ सकते हैं ठीक है त हाई फाई लेंगज नहीं होनी चाहिए अब जैसे क्या होता है कि देखिए आप जैसे पढ़ते हैं तो आपको एक ही शब्द के कई पर्यावाची मिलते हैं पर्यावाची का मतलब यह होता है कि एक ही शब्द होता है और उसको हम भिन भिन रूपों में वेक्त कर सकते हैं एक ही शब्द के कई सारे एक ही समान शब्द के कई सारे पर्यावाची हो सकते हैं तो ऐसा ना हूँ कि हम जब प्रश्ण पत्र डिजाइन कर रहे हैं तो हमने क्या किया कि हमने बहुत कठिन लेंगवेट डाल दी और वो लेंगवेट बच्चों के समझ में ही नहीं आ रही है ये नहीं होना चाहिए तीसरा क्या है प्रश्ण पत्र विशय वस्तु पर आधारि होना चाहिए ठीक है प्रश्ण पत्र हल करने के लिए दिशा निर्देश इसपष्ट होने चाहिए और उनके अंक प्रश्णों के सामने लिखे होने चाहिए तो देखिए प्रश्ण पत्र हल करते समय जो दिशा निर्देश है वो हमारा यहीं निर्दारान करता है कि जब छ strategy होती इस तरीके से सोचा जाता है और कई लोग answer answer देते समय क्या करते हैं कि objective कर लेते हैं फिर उसके बाद फिर उसके बाद क्या करते हैं कि long answer करना चालू कर देते तो कोई ऐसी problem नहीं यह master जो हमारे master जी होते हैं वो हमारी copy चतब भी चेक कर देते हैं ऐसे कोई big deal नहीं होती है क्योंकि छात्र के perspective को हमेशा ध्यान रखा जाता है छात्र के perspective से हमेशा यह देखा जाता है कि जब छात्र question paper करता है तो छात्र जब question paper करता है तो उसको जो answer सबसे ज़्यादा आता ह है वो उस प्रश्न को पहले करता है तो यह strategy होती है और यह strategy रखना सही भी होता है क्यों क्योंकि क्या होता है कि जब आपको कोई चीज कम आती है और आप सीधा आप उससे start करोगे तो आपको तो क्या होगा कि examiner जब आपकी copy चेक करेगा तो उसके अंदर एक पन की tendency आ सकती है और हो सकता है कि आप जो marks आप deserve करते थे शायद आपको वो ना मिले तो इस चीज का भी खासा थोड़ा ध्यान रखा जाता है इसमें कि जो आप question paper कर रहा है उसकी direction उसकी जो direction होती है वो सपश्ट होनी चाहिए और इसमें क्या होने चाहिए कि जो हर प्रस् नमबर का question होगा तो उसके सामने दो नमबर लिखेंगे five number का question होगा तो उसके सामने पांच नमबर लिख देंगे तो ये चीज इस पश्ट होनी चाहिए और प्रश्ण पत्र छात्रों निर्मान च्छात्रों की समय जवं सूजबूच पर आधारित होना चाहिए हां नहीं तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि 6 वजbon देने जा रहा है अगर समय अवजी निष्चित नहीं होगी तो फिर कोई भरोसा ही नहीं है फिर को अगला पेपर हो ही ना पाए तो ऐसा थोड़ी नहीं के शार नहीं जो होए रात को नौ बजे पेपर दे के लात रहा है तो यह गड़बर हो जाएगा अगर हम समय अवधी निश्चित नहीं करेंगे तो समय अवधी टाइम पीरियड जो है वो निश्चित होना चाहिए ठीक है चलिए आज ही क्लास के लिए इतना ही अब आपका प्रश्ण पत्र निर्माण वाला जो था सेक्षन वो खतम हो गया so all right fair enough god bless you all and this is the end of class